मार्क ट्वेन कहते हैं, public speaking के डर को दूर करने का सिर्फ एक ही तरीका है, लोगों के सामने बोलना। अगर आपने कभी ये फील किया है कि भीड़ के सामने खड़े होने के थॉट से ही आपका दिल तेजी से धड़कने लगता है और हथेलियों में पसीना आता है, तो आप अकेले नहीं हैं। क्या आप जानते हैं कि public speaking दुनिया में सबसे कॉमन डर में से एक है? National Institute of Mental Health की एक स्टडी के अकॉर्डिंग लगभग पचहत्तर परसेंट लोगों को public speaking से डर लगता है। क्या आप जानते हैं कि public speaking का डर, जिसे ग्लूसोफोबिया भी कहा जाता है, स्टडी से पता चलता है कि लोग मरने से ज्यादा public speaking से डरते हैं। ये एक दिलचस्प बात है जो इस बात पर रोशनी डालती है कि ये डर हम पर कितनी गहराई तक इम्पैक्ट डाल सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इससे भी ज्यादा मजेदार चीज क्या है? ऐसे लोगों की काउंटलेस कहानियां हैं जिन्होंने इस डर का डटकर सामना किया और जीते। कई फेमस और सक्सेसफुल लोग भी अपनी लाइफ में कभी ना कभी public speaking से डरते रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए स्टीव जॉब्स, बिल गेट्स और ओपरा विनफ्रे सभी ने एक्सेप्ट किया है कि सक्सेसफुल होने से पहले वो public speaking से डरते थे। दोस्तों, public speaking एक ऐसा वर्ड है जिससे हम में से ज्यादातर लोगों को बहुत डर लगता है। लोगों से कैसे बात करनी है, स्टेज पे जाके confidence से कैसे लोगों से बात करें, सोशल मीडिया के लिए अच्छे से वीडियो कैसे रिकॉर्ड करें, फुल confidence वाली बिना कट वाली इंटरव्यू में कैसे बात करें, बॉस से अप्रेजल के लिए कैसे बात करें, शादी के लिए प्रपोज कैसे करना है, इन सभी चीजों के लिए public speaking में माहिर होना बहुत जरूरी है। उस इंसान को याद कीजिए जिसका बोलने का तरीका आपको बहुत पसंद है, उनकी public speaking कमाल की है और आप भी उसी इंसान की तरह लाखों लोगों से बात करना चाहते हैं, उन्हें पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं। अगर आपके मन में भी यही सब चल रहा है तो आज की वीडियो आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो सकती है। आज हम the art of public speaking book के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे best selling author Dale Carnegie ने लिखा है। इस बुक को अच्छे से समझने के लिए हमने इसको बारह चैप्टर में डिवाइड किया है, तो चलिए फिर एक एक करके सबको डिटेल में समझते हैं। public speaking एक ऐसा तरीका है जिसके जरिए आप अपने दिल की बात दूसरे लोगों से कह सकते हैं। पहले के जमाने में जब लोग मिल नहीं पाते थे तो वो लिखकर अपनी बातें दूसरों तक पहुंचाया करते थे। सबसे पहले ये तरीका आज से लगभग साढ़े चार सौ साल पहले इजिप्ट में आया था, जब लोग एक दूसरे को लिखकर अपनी बातें बताया करते थे। लेकिन टाइम के साथ साथ लोगों ने लैंग्वेज सीखी और फिर उस लैंग्वेज का इस्तेमाल करके अपनी बात दूसरों तक पहुंचाना सीखा। इस प्रोसेस को कन्वर्सेशन कहते हैं। public speaking इससे अलग होती है। जब आप किसी एक इंसान से बात करते हैं तो उसे कन्वर्सेशन कहते हैं। जब आप बहुत लोगों के सामने कोई बात कहते हैं तो उसे public speaking बोलते हैं। जब आप किसी के साथ कन्वर्सेशन में हैं तो जो आपके मन में है उसे बोल सकते हैं और प्लानिंग की कोई खास जरूरत नहीं पड़ती, और आप अपने डेली के यूज किए जाने वाले शब्दों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। public speaking में आपको पहले से प्लानिंग करनी होगी कि क्या बोलना है और कैसे बोलना है। यहाँ पर आम बोलचाल के शब्दों की जगह फॉर्मल लैंग्वेज का इस्तेमाल करना होता है। public speaking करते टाइम यहाँ पर कुछ बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। अपनी ऑडियंस के आर्गुमेंट और उनके फीडबैक को समझना होगा। हम ऐसा नहीं कर सकते कि अपनी बात बताते जाएं और ऑडियंस की एक भी ना सुने। ऐसे में ऑडियंस आपकी स्पीच से अपना इंटरेस्ट खो देगी। इसके लिए अपनी ऑडियंस से टाइम टू टाइम फीडबैक लेते रहें। ऑडियंस के साथ इमोशनली जुड़कर अपनी बातों को फैक्ट के साथ रखें।
जो भी मैसेज अपनी स्पीच के जरिए देना चाहते हैं वो ऑडियंस तक क्लियरली पहुंचाएं। public speaking का गोल लिसनर से मनचाहे रिस्पॉन्स लेने का है, लेकिन किसी भी कीमत पर नहीं। मतलब अगर लिसनर्स को आपकी बात पसंद आई है तभी वो आपके लिए तालियां बजाएंगे, आप उनसे जबरदस्ती ताली नहीं बजवा सकते। public speaking एक पावर की तरह है, इसलिए इसके साथ बहुत सी जिम्मेदारियां भी जुड़ी होती हैं। एक पब्लिक स्पीकर होने के नाते आपका फर्ज है कि लोगों को सही चीजें बताएं, लेकिन कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं और पैसे या फिर किसी दूसरी चीज के लालच में अपनी स्किल का गलत फायदा उठाते हुए लोगों को गलत नॉलेज दे देते हैं। लोगों को अपनी बातों से मैनिपुलेट करके अपने मकसद के लिए लोगों से हाँ मनवा लेते हैं। public speaking का एथिक्स कहता है कि अगर आपको कोई चीज नहीं आती है या आपको किसी सब्जेक्ट के बारे में कुछ खास जानकारी नहीं है तो दूसरे को ना बताएं और पहले खुद सीखें, फिर दूसरों को बताएं और झूठ कभी ना बोलें। जब आप पहली बार लिसनिंग वर्ड सुनते हैं तो आपके मन में क्या आता है? शायद आप सोचते होंगे कि इसका मतलब सुनना होता है, लेकिन नहीं, लिसनिंग और हियरिंग दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं। लिसनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज को सुनना, समझना और फिर उसके ऊपर अपना रिएक्शन देना। वहीं दूसरे वर्ड हियरिंग का मतलब होता है सिर्फ किसी चीज को सुनना और जो मन में आए रिएक्शन दे देना। इन दोनों ही वर्ड्स का मतलब अलग अलग होता है। जब आप किसी से बात कर रहे हैं, उनकी बातें सुन रहे हैं, तो आप उसे हियरिंग बोलेंगे, जहां पर आप अपनी बात बोल रहे हैं और सामने वाले की बात भी सुन रहे हैं। जब public speaking करते हैं या फिर आप एक ऑडियंस के तौर पर एक पब्लिक स्पीकर के सामने बैठते हैं, तब आप लिसनिंग करते हैं, मतलब हर छोटे छोटे वर्ड को, हर छोटी छोटी चीज को अपने दिमाग में रखते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद अपना रिएक्शन देते हैं। अच्छा स्पीकर बनने के लिए सबसे पहले अच्छे लिसनर बने। रिसर्च से पता चला है कि जो हम सुनते हैं उसका सिर्फ पचास परसेंट ही याद रख पाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम अक्सर सुनने से पहले अपनी बात रखना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमारा दिमाग दो डायरेक्शन में बढ़ जाता है और किसी भी एक चीज पर हंड्रेड परसेंट ध्यान नहीं लगा पाता। इसलिए एक अच्छा पब्लिक स्पीकर बनने के लिए बहुत जरूरी है कि अपनी ऑडियंस की बात अच्छे से समझें। इसलिए जब कभी भी आपकी ऑडियंस आपसे कुछ बोले तो आपको बिल्कुल चुप हो जाना है, ताकि आप उनकी बात को अच्छे तरीके से समझ पाएं, ना कि सिर्फ अपनी बात बोलते रहें और उनकी बात भी समझ ना पाएं। या फिर आप अगर एक ऑडियंस के रूप में जा रहे हैं तो अपने पब्लिक स्पीकर की बात को पहले सुनें, उसके बाद अपनी बात कहें, ताकि आप दोनों ही एक दूसरे को अच्छे से समझ सकें। एक पब्लिक स्पीकर के लिए उसकी पहली स्पीच बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जब आप अपनी पहली स्पीच देने जा रहे हो तो आप ऑडियंस में से एक पब्लिक स्पीकर बनने जा रहे हैं और आपको अभी बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑथर ने कुछ तरीके बताए हैं, इन्हें अपनी पहली स्पीच में अपनाएं। ऑडियंस से इंटरेक्ट करना, अपनी ऑडियंस से बात करें, क्योंकि अगर आप जाते ही अपने टॉपिक के साथ शुरू हो जाएंगे तो किसी को भी मजा नहीं आएगा और कोई भी आपकी स्पीच में इंटरेस्ट नहीं लेगा। शुरुआत के दो या तीन मिनट ऑडियंस से बात करने और उनसे उनके हालचाल पूछने से और उनसे उनके यहाँ पर आने के पर्पस को पूछने से उनको आपका बिहेवियर पसंद आएगा और वो आपके वर्ड्स को ध्यान से सुनना और समझना चाहेंगे। टॉपिक पर फोकस करना, अपनी ऑडियंस से बात करने के बाद टॉपिक पर पूरा फोकस करें। धीरे धीरे लोगों को अपने टॉपिक के बारे में बताएं, लेकिन जितना जरूरी हो उतना ही ऑडियंस को बताएं। अगर आपका टॉपिक साइंस से रिलेटेड है और आपने लोगों को डेली लाइफ के साइंस से कुछ ज्यादा ही डीप साइंस के बारे में बता दिया, तो लोग आपकी बातों में इंटरेस्ट नहीं लेंगे और उनका इंटरेस्ट उसी वक्त आपकी स्पीच से खत्म हो जाएगा। लोगों को अपनी बातों से जोड़े रखें। अपनी बातों में आम बोलचाल के फॉर्मल वर्ड्स का इस्तेमाल करें, हैवी वर्ड्स का इस्तेमाल ना करें, ताकि हर कोई उसे समझ पाए और ऑडियंस आपके साथ जुड़ी रहे। अपनी स्पीच को ऑर्गेनाइज करें। अपनी स्पीच को पूरी तरह से प्लान करके बोलें। प्लानिंग करना इसलिए जरूरी है ताकि आप इस बारे में क्लियर रहें कि कौन सी बात पहले बोलने से ऑडियंस पर अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा और कौन सी बात में। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से शुरू करें, उसके बाद धीरे धीरे अपने टॉपिक के मेन बॉडी पर जाएं। मेन बॉडी में अपने टॉपिक के हर जरूरी हिस्से को कवर करने की कोशिश करें और उसके बाद आपको आखिर में कंक्लूड करते टाइम अपने टॉपिक के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताते हुए उसको पूरा करें। इस तरीके से आपकी स्पीच पूरी तरह से ऑर्गेनाइज रहेगी और लोगों को सुनने में भी मजा आएगा। अपनी स्पीच के लिए कोई भी टॉपिक सेलेक्ट करते टाइम ध्यान रखें, या तो वो टॉपिक आपको अच्छे से आना चाहिए या फिर वो टॉपिक सभी के लिए नया होना चाहिए। जैसे अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों के बारे में बहुत अच्छे से पता है, उनको बनाने से लेकर मार्केट में उतारने, खरीदने तक सब कुछ मालूम है, तो आप पब्लिक को उसके बारे में बहुत अच्छे से बता सकते हैं। या फिर जैसे क्रिप्टो करेंसी टॉपिक कई लोगों के लिए नया है और सभी इस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं, तो इसके बारे में नॉलेज निकालें, समझें और पब्लिक को बताएं। इससे वो सुनना चाहेंगे क्योंकि ये बहुत नया टॉपिक है और उसको हर कोई जानना चाहता है। अगर आप किसी टॉपिक के बारे में बहुत ज्यादा नहीं जानते हैं और ऑडियंस थोड़ी एक्सपीरियंस है, तो आप सिर्फ उसका ओवरव्यू ही कवर करें। इससे बैलेंस बना रहेगा। स्पीच देने से पहले आपको ये समझना होगा कि आपकी ऑडियंस कौन है और वो क्या चाहती है। अगर आपकी ऑडियंस में ऐसे लोग बैठे हैं जो मैरिड लाइफ से खुश नहीं हैं और खुशहाल मैरिड लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं, तो ऐसा होने के रीजंस, इसका इन्फ्लुएंस और इसे ठीक करने के तरीके पर बात करने से वो आपके साथ कनेक्टेड फील करेंगे। हो सके तो इससे जुड़ा अपना कोई पर्सनल एक्सपीरियंस भी उनके साथ शेयर करें। अपनी ऑडियंस का इंटरेस्ट पता लगाने के लिए सबसे पहले उनसे बात करें, उनसे पूछे कि वो कहाँ से हैं, यहाँ आने का पर्पस क्या है। इस तरह थोड़ी सी बात करने से आपको पता चल जाएगा कि वो कैसी मेंटालिटी रखते हैं और सच में क्या सुनना चाहते हैं। अपनी स्पीच तैयार करने के साथ ही अपनी स्पीच के साथ कुछ सपोर्टिंग चीजों का इस्तेमाल करने से ट्रस्ट बनता है और लोग अच्छे से बातों को समझ पाते हैं। सपोर्टिंग मटेरियल का मतलब हर वो चीज जो स्पीच को और भी ज्यादा अच्छा बनाए। जैसे मान लीजिए कि आपका टॉपिक इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं। अब वैसे तो इसके बारे में बहुत से लोगों को पता होगा, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिक गाड़ी की कोई तस्वीर ले जाएं या फिर अपने लैपटॉप में इसके रिलेटेड कोई पी पी टी बनाकर ले जाएं ताकि लोग इसको और अच्छे से समझ सके, तो आपकी स्पीच में और भी ज्यादा इंटरेस्ट लेंगे और चीजें अच्छे से समझ आएंगी। इसी के साथ स्पीच के दौरान अपनी ऑडियंस से कुछ सवाल पूछते रहें, उनका जवाब दें या फिर ऑडियंस में से ही किसी को जवाब देने के लिए कहें। फिजिकल एग्जाम्पल का यूज करें।
अब आप अपनी ऑडियंस से बात करके पता लगाएं कि रिस्पॉन्स कैसा है, क्या वो स्पीच के लिए पॉजिटिव अप्रोच रख रहे हैं या फिर नेगेटिव अप्रोच। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा है तो उनमें से कुछ लोगों को स्टेज पर बुलाकर मजाकिया तरीके से अपनी स्पीच से रिलेटेड कोई छोटा सा टास्क करने के लिए कहें। इससे ऑडियंस को अच्छा फील होता है और स्पीकर की बातों से वो अच्छी तरह से रिलेट कर पाते हैं। कोई स्टोरी या इंसिडेंट बताएं। आइए इसके लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान ले कि आपका टॉपिक इंडियन कल्चर से रिलेटेड है, तो इसे समझाने के लिए अपना कोई पुराना किस्सा शेयर कर सकते हैं या उससे रिलेटेड कोई कहानी सुना सकते हैं, जिससे ऑडियंस के मन में ज्यादा सुनने की दिलचस्पी जागेगी। न्यूमेरिकल डाटा का इस्तेमाल करें। डाटा से हमें कुछ ही पलों में चीजों की समझ हो जाती है और ट्रस्ट बनने लगता है। इसलिए अपनी बातों को वर्बली बताने के साथ साथ सपोर्ट के लिए भी डाटा को शो करते रहें। सिर्फ वर्बली सुनने से लोगों को कुछ ही टाइम तक वो बात याद रहती है, जबकि डाटा जैसे ग्राफ और डायग्राम से ज्यादा क्लियर समझ आती है। मोटिवेशनल कोट्स यूज करें। स्पीच में टाइम टाइम पर कुछ मोटिवेशनल कोट डालने से ऑडियंस मोटिवेटेड रहती है और बिना बोर हुए दोबारा स्पीकर की बातों पर ध्यान देने लगती है। इस पॉइंट में आप जानेंगे कि कैसे अपनी स्पीच को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं ताकि लोगों को शुरू से लेकर एंड तक अपनी बात समझा सकें। अगर आप कभी भी कोई भी बात अपनी स्पीच में बोल देंगे तो कोई भी आपकी बात को समझ नहीं पाएगा, इसलिए अपनी स्पीच को ऑर्गेनाइज करना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जिनके जरिए आप अपनी स्पीच को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। हल्की बातचीत और इंट्रोडक्शन के साथ शुरू करें। अपनी स्पीच को स्टार्ट करते टाइम सबसे पहले अपनी ऑडियंस से बात करें और पता लगाएं कि वो कैसा फील कर रहे हैं और वो स्पीच को लेकर कैसा सोचते हैं। उसके बाद अपने टॉपिक का छोटा सा पार्ट और जो सबसे पहले आना चाहिए उसको थोड़ा थोड़ा बताना शुरू करें। बताते टाइम हमें ऑडियंस से भी कुछ सवाल पूछने हैं ताकि शुरुआत से ही उनके अंदर टॉपिक को लेकर दिलचस्पी आ जाए। ध्यान रखें कि शुरुआत में ही बहुत ज्यादा डीप में ना जाएं, सिर्फ थोड़ी थोड़ी बातें करें और ऑडियंस से इंटरेक्ट करके कनेक्शन बनाएं। स्पेशल ऑर्डर को फॉलो करें। अपनी स्पीच में छोटा सा इंट्रोडक्शन देने के बाद अब अपनी स्पीच के मेन बॉडी पर आना है, जहां पर अपने टॉपिक के बारे में डीप तक जाना है। इसके लिए स्पेशल ऑर्डर मेथड को फॉलो करें। इस ऑर्डर का मतलब है एक सीक्वेंस को फॉलो करते हुए फैक्ट्स को बताएं। एग्जाम्पल के लिए आप किसी चीज की अच्छाई करते आ रहे हैं तो आगे भी उसकी अच्छाई के बारे में ही बात करें, फिर उसकी कमियों के बारे में और उसके बाद उन कमियों को ठीक करने के बारे में बात करें। मेन पॉइंट्स को अलग रखें। स्पीच में जितने भी जरूरी पॉइंट हो उनके बेस पर पूरी स्पीच तैयार होगी, उनको अलग रखना है और अपने एग्जाम्पल्स को अलग रखना है। अगर आप दोनों को एक ही साथ मिला देंगे तो ऑडियंस समझ नहीं पाएगी कि क्या ज्यादा जरूरी है और क्या नहीं, उन्हें किस पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए और किस पर कम। इसलिए अपने जरूरी पॉइंट्स को दूसरे एग्जाम्पल से अलग रखें। ऐसा करने से आप इफेक्टिवली अपनी बात रख पाएंगे। हालांकि अब तक आप समझ चुके हैं कि हमें अपनी स्पीच की शुरुआत हल्के फुल्के इंट्रोडक्शन से करनी है। यहाँ पर कुछ एडिशनल तरीके बताए गए हैं जो स्पीच की शुरुआत और एंडिंग को अट्रैक्टिव बनाने के लिए यूजफुल साबित हो सकते हैं, तो इसके लिए इन तरीकों को अपनाएं। ऑडियंस के साथ टॉपिक को जोड़ें। इसके लिए अपने टॉपिक के बारे में उनको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दें, फिर उनसे कुछ सवाल पूछें और जवाब मिलने के बाद उनकी बातों से रिलेटेड कुछ बातें कहकर ऑडियंस में से किसी और से अगला सवाल पूछें ताकि वो ये समझ जाएं कि आज का टॉपिक किस बारे में होने वाला है और ऑडियंस इसके लिए मेंटली प्रिपेयर हो जाए। कोटेशन के साथ शुरू करें। इंट्रोडक्शन के बाद सबसे पहले किसी फेमस लाइन या फेमस कोटेशन के साथ अपनी बात को शुरू करना है, जिससे लोग मोटिवेटेड फील करेंगे और स्पीच में दिलचस्पी लेने लगेंगे।
स्टोरी बताएं। बचपन से ही हमें कहानी सुनना पसंद है। स्टोरी से सीखी गई बात डायरेक्ट हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चली जाती है, इसलिए इंट्रोडक्शन देने के बाद और एक मोटिवेटेड लाइन कहने के बाद अब ऑडियंस को स्पीच से रिलेटेड कोई इंसिडेंट या कहानी सुनाएं। ऑडियो इक्विपमेंट या विजुअल एड्स का यूज करें। अब अपनी ऑडियंस को कहानी सुनाने के बाद हम अपनी स्पीच की मेन बॉडी पर आ चुके हैं, जहां अपनी स्पीच के बारे में बात कर रहे हैं। इस दौरान अपनी बातों को सिर्फ बोलकर बताने के बजाय उससे जुड़े फोटो और वीडियोस दिखाएं। अपनी स्पीच को समराइज करें। जब आप अपनी आधे से ज्यादा स्पीच को खत्म कर चुके हैं और अब आपको एंडिंग की तरफ बढ़ना है, इसलिए अब आप अपनी स्पीच को धीरे धीरे कम करना शुरू करें और ऑडियंस से और ज्यादा सवाल पूछना शुरू करें ताकि उनको समझ आ जाए कि आपकी स्पीच खत्म होने वाली है और उसी के हिसाब से आपको जवाब भी दे पाए। ऐसा करने से आप अपनी स्पीच के एंड को भी इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। कोटेशन और गुड लक के साथ खत्म करें। आप अपनी स्पीच को खत्म करने के बाद आपको शुरुआत की तरह दोबारा एक मोटिवेशनल कोट देना है ताकि लोग जाते वक्त भी मोटिवेटेड फील करें और उनको गुड लक विश करें ताकि वो आपके लिए अपने मन में एक अच्छी इमेज लेकर जाएं और अगली बार दोबारा आपकी स्पीच में आने के लिए तैयार रहें। अभी तक हमने देखा कि ऑडियंस के सामने स्पीच को कैसे बोलें। अब आप जानने वाले हैं जब आप अपनी पहली स्पीच लिख रहे हो तो किन किन बातों का ध्यान रखना है और हम स्पीच कैसे लिख सकते हैं ताकि उसमें कोई गलती ना हो और वो एक इंटरेस्टिंग स्पीच बन पाए। एक अच्छी स्पीच लिखने के लिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। Preparation outline. जब कोई स्पीकर स्टेज पर जाकर बोलते हैं तो सब कुछ एक पेपर पर नहीं लिखा होता कि वो स्पीच कैसे बोलनी है, कब कौन सी लाइन आएगी या क्या इंट्रोडक्शन है, क्या मेन बॉडी है या क्या एंडिंग है, कब किस चीज का एग्जाम्पल देना है, कब ऑडियंस से कौन सा सवाल पूछना है और कहाँ पर दोबारा बोलना है। इसी प्रोसेस को हम प्रिपरेशन आउटलाइन बोलते हैं। अब देखना है कि आप आउटलाइन प्रिपरेशन कैसे करते हैं। अपनी स्पीच के स्पेसिफिक पर्पस के बारे में क्लियर रहें। इसके लिए आपको ये ध्यान रखना है अपनी स्पीच के सबसे जरूरी पार्ट यानी कि मेन बॉडी में क्या देना है, या फिर इसको एक और तरीके से समझ सकते हैं कि हमें अपनी स्पीच का टाइटल क्या रखना है, हमारी स्पीच किस चीज पर होने वाली है, हमें वो लिखना है। जैसे अगर स्पीच किसी देश के ऊपर है तो सबसे पहले उस देश का नाम लिखना है और ऑनलाइन या जितने भी रिसोर्सेज आपके पास हैं वो सब कुछ निकाले हैं। ये हमारे पहले स्टेप का हिस्सा है जहां पर हमें ये डिसाइड करना है कि स्पीच का टाइटल क्या होगा और स्पीच किस टॉपिक पर होगी। इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन को लेबल दें। अब अपनी स्पीच का टाइटल डिसाइड करने के बाद आपको देखना है कि स्पीच के हम इंट्रोडक्शन में बॉडी में कौन सा हिस्सा डालने वाले हैं और स्पीच को खत्म करते हुए कौन सा हिस्सा हमें बोलना है, क्योंकि अगर आप ये अच्छे से डिजाइन नहीं करेंगे कि हमें कब क्या बोलना है तो हमारी पूरी स्पीच आगे पीछे हो सकती है और ऑडियंस को कुछ भी समझ नहीं आएगा। ऑडियंस के बीच दिलचस्पी बनाए रखने के लिए हर चीज को एक सही टाइम पर बोलना होगा ताकि वो उसे समझ सके। सिंबल का यूज करें पूरी स्पीच में एक फ्लो बनाए रखने के लिए। ऐसा ना हो कि आप पहले कुछ और बोल रहे हों और बाद में कुछ और बोलने लग जाएं, जिसकी वजह से हमारी बात हमसे ही गलत हो जाए और ऑडियंस दिलचस्पी छोड़ दे।
इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आप किसी चीज की अच्छाई बता रहे हैं तो अभी भी हमें उसकी अच्छाई ही बतानी है। अगर उसके बारे में कुछ गलत है तो पहले अच्छाई वाला पूरा करना है, उसके बाद हमें उसके बारे में कुछ गलत बोलें ताकि ऑडियंस को समझ आए कि पहले अच्छाई थी और अब गलत। दोनों को ही एक में मिला देने से उनको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा कि आप क्या कहना चाह रहे हैं और वो दिलचस्पी छोड़ देंगे। अपनी स्पीच में जो लैंग्वेज यूज कर रहे हैं वो क्लियर और ऑडियंस से कनेक्टेड होनी चाहिए। लैंग्वेज का यहाँ पर मतलब है कि आप किस टोन में बात कर रहे हैं। ध्यान रखें कहीं आपकी बात सामने वाले को गलत ना लग जाए या फिर आप जो चीज कहना चाह रहे हैं वो लिखा तो सही है लेकिन अच्छे से वो बोल नहीं पा रहे हैं। अपनी पूरी स्पीच के दौरान बहुत ही आराम आराम से बोलें। आराम से बोलने का मतलब धीरे बोलना नहीं है। हो सकता है टॉपिक में कोई ऐसी चीज है जो आपको पसंद ना हो तो आप उसके लिए बोलते बोलते नेगेटिव बोल सकते हैं, जिसकी वजह से लोग आपसे नाराज हो सकते हैं। इसलिए आपको वही बोलना है जो आपने लिखा है या फिर जो फैक्ट है। रियलिस्टिक बातों से अगर किसी को हर्ट हो सकता है तो अपनी बात इस तरह से रखें ताकि ऑडियंस को भी बुरा ना लगे और बात का मतलब भी समझ आए। अब तक आपने समझ लिया होगा कि आपको स्पीच कैसे लिखनी है, स्पीच में क्या क्या चीजें जरूर होनी चाहिए, किस लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है, अपनी ऑडियंस को कैसे जोड़ कर रखना है, यानी कि लगातार ऐसा क्या बोले ताकि हमारी ऑडियंस स्पीच में दिलचस्पी लेती रहे। अब हम देखते हैं कि स्पीच बोलते वक्त सबसे जरूरी चीज है वे ऑफ डिलीवरी। जी हाँ, वे ऑफ डिलीवरी यानी कि कोई भी चीज बोलने या बताने का तरीका। आप खुद ही सोचिए, आज तक जितने भी पब्लिक स्पीकर को आपने देखा है, क्या आपने कभी देखा है कि वो सुस्त होकर अपनी कोई बात बोल रहे हैं? वो जो कुछ भी बोलते हैं जोश और पूरे होश में बोलते हैं। इससे उनकी बातों का इन्फ्लुएंस और विश्वास बढ़ने लगता है। अपनी वे ऑफ डिलीवरी को बेहतर बनाने के लिए इन तरीकों को अपनाएं। फिजिकल अपीयरेंस, पर्सन अपीयरेंस यानी कि कोई भी इंसान किस तरीके से आपके सामने आता है। आप सोचकर देखिए, अगर आप स्पीच के लिए सिर्फ शॉर्ट्स और टी शर्ट पहनकर स्टेज पर जा रहे हैं तो क्या सामने वाला इंसान आपको सीरियसली लेगा या फिर क्या वो आपकी बात पर विश्वास करेगा? नहीं, क्योंकि आप उनके सामने उस तरीके से अपीयर नहीं हुए जिस तरीके से वो चाहते थे। यानी कि जब कभी भी एक पब्लिक स्पीकर के बारे में सोचते हैं तो सूट पहना एक सज्जन इंसान हमारे दिमाग में आता है। तो आप भी हमेशा वही सज्जन इंसान बनकर अपनी स्पीच के लिए जाएं या एटलीस्ट फॉर्मल कपड़े पहने। जेस्चर, स्पीच के दौरान स्पीकर के हाथ और कंधों की मूवमेंट। सूट पहनकर तैयार होने से पहली चीज सही हो गई है। अब दूसरी स्किल पर ध्यान देने के लिए अपने बॉडी पोस्चर और हाथों के एक्शन का ख्याल रखें। स्पीच के हिसाब से अपनी बॉडी मूवमेंट को बदलते रहें। जैसे कि सिर्फ एक चेयर पर बैठकर मोटिवेशनल स्पीच देने की बजाय मोटिवेशनल स्पीच को खड़े होकर लोगों के साथ मिलकर अपने पूरे हाथ खोलकर उनसे कुछ सवाल पूछकर उसके कुछ जवाब देकर अपनी स्पीच को बोलेंगे तो ऑडियंस को और दिलचस्पी आएगी, वो आपकी बात समझ पाएंगे और विश्वास कर पाएंगे। आई कॉन्टैक्ट, तीसरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है आंखों का कनेक्शन। आप स्पीच देते टाइम कहाँ देख रहे हैं या आपके ऑडियंस पर इफेक्ट डालने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ध्यान दें, कहीं किसी दीवार, पंखे या किसी दूसरे स्पीकर को तो नहीं देख रहे हैं। अगर ऐसा है तो ये नर्वसनेस शो करता है, ये दिखाता है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है। इससे ऑडियंस आपकी बात पर विश्वास नहीं कर पाएगी और आपकी स्पीच में दिलचस्पी नहीं लेगी। इसलिए हमेशा अपनी स्पीच देते टाइम अपनी ऑडियंस की आंखों में देखें, इससे कॉन्फिडेंस शो होता है जो ऑडियंस के बीच हमारे विश्वास और दिलचस्पी को बढ़ाता है।
तो दोस्तों, इस वीडियो से आपने public speaking की आर्ट को सीखा, जिससे कॉन्फिडेंटली अपनी बात को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। आइए अब सीखे हुए लेसन्स को एक बार दोहरा लेते हैं ताकि इन लेसन्स को याद रखना आसान हो जाए। अपनी ऑडियंस के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए स्पीच तैयार करें और इसके लिए अपनी ऑडियंस से टाइम टू टाइम फीडबैक लेते रहें। एक पब्लिक स्पीकर होने के नाते आपका फर्ज है कि लोगों को सही चीजें बताएं। अच्छा स्पीकर बनने के लिए सबसे पहले अच्छे लिसनर बनें। लोगों को अपनी बातों से जोड़े रखें। अपनी बातों में आम बोलचाल के फॉर्मल वर्ड्स का इस्तेमाल करें। अपनी स्पीच को पूरी तरह से प्लान करके बोलें। प्लानिंग करना इसलिए जरूरी है ताकि इस बारे में क्लियर रहें कि कौन सी बात पहले बोलने से ऑडियंस पर अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा और कौन सी बाद में। अपनी स्पीच के लिए कोई भी टॉपिक सेलेक्ट करते टाइम ध्यान रखें, या तो वो टॉपिक आपको अच्छे से आना चाहिए या फिर वो टॉपिक सभी के लिए नया होना चाहिए। आपने अपनी स्पीच तैयार करने के साथ ही अपनी स्पीच के साथ कुछ सपोर्टिंग चीजों का इस्तेमाल करने से ट्रस्ट बनता है और लोग अच्छे से बातों के मतलब को समझ पाते हैं। इसलिए एग्जाम्पल, स्टोरी, डेटा या मोटिवेशनल कोट्स के जरिए अपनी स्पीच को सपोर्ट करते रहें। हल्की बातचीत और इंट्रोडक्शन के साथ शुरू करें। ऑडियंस के साथ टॉपिक को जोड़ें। इंट्रोडक्शन के बाद सबसे पहले किसी फेमस लाइन या फेमस कोटेशन के साथ अपनी बात को शुरू करना है, जिससे लोग मोटिवेटेड फील करें और स्पीच में दिलचस्पी लें। अपनी स्पीच के स्पेसिफिक पर्पस के बारे में क्लियर रहें। इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन को लेबल दें ताकि ऑडियंस को ये क्लियर रहे कि कब इंट्रोडक्शन बताया जा रहा है, कब मेन बात और कब एंडिंग हो रही है। अपनी बातों को अच्छी तरह से समझाने के लिए सिंबल का यूज करें। अपनी वे ऑफ डिलीवरी को बेहतर बनाने के लिए फिजिकल अपीयरेंस और जेस्चर का ख्याल रखें और ऑडियंस से आई कांटेक्ट बनाकर बात करें। Thank you दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि बहुत से लोग हमारी सभी वीडियोस तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। इससे हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन वीडियो के साथ। Thank you so much.